इसरो को लेकर आज यानी 4 नवंबर 2023 को एक हैरान करने वाली ख़बर आई है ये ख़बर दक्षिन भारत के मीडिया संस्थानों में प्रकाशित हुई जिसमें कहा गया कि इसरो प्रमुख डॉक्टर S. सौमनाथ ने पूर्व इसरो चीफ के सिवन पर एक आरोप लगाया सौमनाथ ने कहा कि सिवन ने उनके इसरो प्रमुख बनने में बाधा डाली थी सिवन नहीं चाहते थे कि सौमनाथ इसरो प्रमुख बने यह आरोप सौमनाथ ने अपने जीवन पर आधारित किताब निवालू, कुडिचा, सिमहल में लगाया है जब इस बारे में सौमनाथ से समाचार एजनसी पीटी आई ने बात की तो उन्होंने कहा कि हर इंसान को किसी संस्थान में सबसे उचे पद पर जाने के दोरान कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है कई चुनोतियों को पार करना होता है, वैसे ही समस्याएं उनके सामने भी आई उन्होंने कहा कि मैंने अपने जीवन में आई चुनोतियों के बारे में लिखा है किसी के उपर व्यक्ति गड़ टिपड़ी नहीं की वह किसी एक इनसान के खिलाफ नहीं है किसी भी एक उचे पद के लिए कई लोग उप्युक्त होते हैं मैं बस इस मुद्य को उठा रहा था मैंने किसी भी एक व्यक्ति पर निसाना नहीं सादा है हाला कि सौमनाथ ने यह भी बताया कि चंद्रियान 2 कैसे फेल हुआ था सौमनाथ ने कहा कि चंद्रियान 2 मिशन जल्द बाजी के चक्कर में फेल हुआ क्योंकि उसे लेकर जितने टेश्ट होने चाहिए थे वो नहीं हुए थे सौमनाथ ने कहा कि उनकी किताब में चंद्रियान 2 के फेल होने की सही वज़े है जिसमें उन्होंने लिखा है कि चंद्रियान 2 के फेल होने की घोशना के समय जो गलतियां होई थी वो छिपाए गई थी सौमनातिये मानते हैं कि जो जैसा हो रहा है उसे उसी तरह से बताना चाहिए सच लोगों के सामने आना चाहिए इससे संस्थान में पारदर्शिता आती है इसलिए किताब में चंद्रियान 2 की विफलता का जिक्र किया है यह आटो बायोग्राफी लोगों को प्रेरित करने के लिए लिखी गई है ताकि लोग अपनी चंद्रियों से लड़ते हुए आगे बढ़ने की प्रिर्णा ले सकें यह किताब किसी की आलोचना केलिए नहीं लिखी गई है नहीं ऐसा कोई इरादा है ये किताब जल्दी बाजार में आईगी